Hello everyone, welcome back. अब हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हमारा थर्ड चैप्टर का लास्ट टॉपिक प्लांट किंगडम का, जो कि है एंजियोस्पर्म। तो एंजियोस्पर्म के बारे में डिस्कस करते हैं। Let's begin. तो जैसे कि जिम्नोस्पर्म में क्या होता था कि हमारा जो ओव्यूल्स है वो नेक्ड था, खुला था, उसके अंदर कोई कवरिंग नहीं था। लेकिन एंजियोस्पर्म की बात आएगी, angiosperm is equal to flowering plant, जहाँ पे फ्लावर्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो पोलन ग्रेन्स होते हैं या और जो ओव्यूल्स होते हैं वो डेवलप करते हैं एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर को, जिसको हम लोग फ्लावर कहते हैं। एंजियोस्पर्म की बात करें तो एंजियोस्पर्म के जो सीड्स होते हैं वो इनक्लोज्ड होते हैं, फ्रूट्स के अंदर पाए जाते हैं सीड्स, ठीक है। It means की कवरिंग होती है यहाँ पे। एंजियोस्पर्म जो है यहाँ पे ये exceptionally large group of plant रहता है, जिसके अंदर बहुत सारे वाइड रेंज ऑफ हैबिटेट आ जाता है, ठीक है। अब आता है कि ये रेंज करते हैं फ्रॉम स्मॉलेस्ट अगर देखा जाए तो वुल्फिया जो है ये, और अगर टॉल ट्री की बात करें तो यूकेलिप्टस हो गया है, ठीक है। यूकेलिप्टस जो है इसकी हाइट होती है अबाउट हंड्रेड मीटर। ये क्या प्रोवाइड इसमें अब ये क्या करते हैं, ये प्रोवाइड करते हैं हमें फूड से, फूडर से, फ्यूल, मेडिसिन, सेवरल जितने भी कमर्शियल इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स हैं वो एंजियोस्पर्म के प्रोडक्ट से ही हमें आते हैं, प्लांट से। और इनको हम लोगों ने जो एंजियोस्पर्म है उसको हमने डिवाइड किया हुआ है दो क्लासेस में। एक क्या है डाइकॉटिलोडन और दूसरा है मोनोकॉटिलोडन, ठीक है। डाइकॉट डाइकॉटिलोडन की बात करें तो इनके अंदर कैरेक्टराइज कैसे करते हैं हम लोग, इनके अंदर क्या होता है, सीड्स जो होती है उनके अंदर दो कॉटिलेडन्स होते हैं। कॉटिलेडन मतलब स्टोर्ड फूड होता है सीड के अंदर, ओके। और इनके अंदर रेटिकुलेट वेनेशन होता है और लीव्स के अंदर, और ये टेट्रामोनस मेरस और या फिर पेंटामेरस फ्लावर्स होते हैं। It means कि उनके अंदर फोर या five member of each flower whorl होते हैं, ठीक है। अब आता है मोनिको मोनोकॉटिलेडन के अंदर होता है। मोनोकॉटिलेडन के कैरेक्टराइज कैसे करेंगे, इनके अंदर सिंगल कॉटिलेडन सीड्स होते हैं, इनके अंदर पैरेलल वेनेशन होता है लीव्स में, जैसे कि हम लोग बैम्बू ट्री में देख सकते हैं, ठीक है। और ये ट्राइमेरस फ्लावर्स होते हैं जिनके अंदर three member of each floral whorl होते हैं। जो मेल सेक्स ऑर्गन होता है उस फ्लावर का, इसको हम लोग स्टेमन कहते हैं। ईच स्टेमन जो है वो तीन पार्ट से बना होता है, cylindrical filament, anther at the tip, ठीक है। ये चीज़ दो चीज़ से बने होते हैं। अगर एंथर की बात करें तो एंथर के अंदर पोलन ग्रेन, पोलन मदर्स जो सेल है वो डिवाइड होती है मियोसिस से और फिर प्रोड्यूस करती है माइक्रोस्पोर्स को, जो मैच्योर होके पोलन ग्रेन बनाते हैं। और अगर फीमेल सेक्स ऑर्गन की बात करें तो फीमेल सेक्स ऑर्गन फ्लावर को हम लोग जिसको का नाम है पिस्टिल, ठीक है। जो पिस्टिल होता है वो कुछ पार्ट से बने होते हैं। पहला पार्ट क्या है कि स्वेलन ओवरी पार्ट होता है जो कि नीचे होता है। उसके बाद क्या होता है, इसकी बेस होती है और एक सिलेंड्रिकल स्टाइल होता है जो कि कनेक्ट करता है ऊपर वाले पोर्शन को और ओवरी को। ऊपर वाले पोर्शन को हम स्टिग्मा कहते हैं, बीच वाले को स्टाइल, और जो नीचे होता है वो ओवरी होता है। इनसाइड ओवरी, ओवरी के अंदर क्या होता है, ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। जनरली क्या होता है, हर एक एक ओव्यूल जो है उनके अंदर एक मेगास्पोर मदर सेल होता है जो कि मियोसिस को करती है एंड then वो फॉर्म करती हैं चार हैप्लॉइड मेगास्पोर्स, ठीक है, जिनमें से तीन जो होता है वो डीजनरेट हो जाती है, लेकिन वन जो होती है वो डिवाइड होती है और फिर बनाती है एम्ब्रियो सैक। और एम्ब्रियो सैक जो होता है वो थ्री सेल्ड एग एपरेटस होता है। इनके अंदर क्या होता है, एक एग सेल होता है और दूसरे दो होता है सिनर्जिड और तीन होती हैं एंटीपोडल सेल्स और दो होती है पोलर न्यूक्लियाई, जैसे कि आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा उसके स्ट्रक्चर, ठीक है। और ये जो एग्जांपल दिया है फिगर 3.5, ये जो फर्स्ट फिगर आपको ए दिख रहा है वो डाइकॉटिलेडल है और जो मोनोकॉटिलेडल है इनके लीव्स के वेनेशन को दिखाया जा रहा है। जो पोलर न्यूक्लियाई होती है वो इवेंचुअली क्या करती है, फ्यूज़ करती हैं और प्रोड्यूस करती हैं डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस, ठीक है। और जो पोलन ग्रेन होता है आफ्टर डिस्पर्सल, उड़ने के बाद फ्रॉम एंथर, एंथर से उड़ने के बाद वो भले वो पानी से जाए, बहुत सारे एजेंट्स होते हैं पॉलिनेशन के, ठीक है, उनके बाद वो क्या करते हैं अदर एजेंसीज पे के हेल्प से स्टिग्मा तक पर पहुंचते हैं पिस्टल के, और इसको हम लोग पॉलिनेशन कहते हैं, ठीक है। पॉलिनेशन मतलब कि एंथर से पॉलन ग्रेन का उड़ना और स्टिग्मा तक पहुंचना, उस टर्म को देते हैं पॉलिनेशन। जो पॉलन ग्रेन होता है वो जर्मिनेट होता है और फिर वो फॉर्म कर स्टिग्मा में, और फिर वो रिजल्ट क्या करता है, सबसे पहले वो पॉलन ट्यूब बन, ट्यूब बन, ग्रो करता है जिसके अंदर वो स्टिग्मा के अंदर जाएगा, स्टाइल के थ्रू रूट लेके वो पहुंचता है ओव्यूल पे। अब जो पॉलन ट्यूब है वो एंटर करेगा एम्ब्रियो सैक में, जिसमें कि दो मेल न्यूक्लियाई होगा, उसके बाद डिस्चार्ज हो, वहाँ पे डिस्चार्ज होगा, जिसमें से एक जो मेल गैमेट है वो फ्यूज़ कर जाएगा एग सेल से, जिसको हम लोग सिनगैमी कहते हैं, और यही जो है ये फॉर्म करेगा हमारा जाइगोट। जो लेकिन जो दूसरा मेल गैमेट है, एक चीज़ यहाँ डिस्कस करने वाला है, यहाँ पे बताया नहीं गया है कि हमें, क्योंकि हमें नाइन्थ में टेंथ में पढ़ा था कि जो भी पोलन ग्रेन होता है उसके अंदर दो मेल न्यूक्लियाई होती है, तो एक का तो सिनगैमी हो गया, दूसरा जो मेल गैमेट है वो फ्यूज़ करता है डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियाई से, ओके। और वो क्या करते हैं, वो बनाते हैं ट्रिप्लॉयड प्राइमरी एंडोस्पर्म, जिसको हम लोग पी ई एन कहते हैं, क्योंकि इनका ऑकरेंस की वजह से इनको हम लोग सिनगैमी और ट्रिपल फ्यूज़न कहते हैं, और इस दोनों इवेंट को हम लोग डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। और एक इवेंट आता है जिसके अंदर हम लोग यूनिक जो होता है Angiosperms में, जिसका होता है कि जो जाइगोट है वो डेवलप करेगा एम्ब्रियो में, और जो पी ई एन है ठीक है, वो क्या करता है, एंडोस्पर्म बनाता है और उसके बाद वो प्रोवाइड करता है नरिशमेंट जो भी डेवलपिंग एम्ब्रियो है। और जो सिनर्जिड और एंटीपोडल जो है वो डीजनरेट हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं आफ्टर फर्टिलाइजेशन। और ये इवेंट जो है वो ओव्यूल के अंदर होता है, जिसमें कि सीड्स और ओवरीज क्या करती हैं, फ्रूट्स में कन्वर्ट होती है। और जो लाइफ साइकिल है एंजियोस्पर्म का, ये थ्री, फिगर थ्री पॉइंट सिक्स में दिखाया गया है कि सबसे पहले एंथर से आया फिलामेंट और यहाँ पे माइक्रोस्पंजिया है, माइक्रोस्पोर्स हैं, फिर गैमेटोफाइट बनाएँगे और यहाँ पे जो दिख रहा है फिगर यही है एम्ब्रियो सैक, एंड then वो एम्ब्रियो बनाएँगे और स्पोरोफाइट बना के ये साइकिल चलते रहता है। ठीक है, थैंक यू.